फ्रेंड, सभी एडजस्टमेंट करने के बाद में हमें service Tax की पेमेंट करनी है और उसकी डिटेल्स टैली के एक्सेल में डालनी है। आपकी इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं कि service Tax की जो पेमेंट है वो ऑनलाइन होती है। अभी चालान जनरेट जो होता है वो ऑनलाइन होता है, तो आप टैली से चालान जनरेट नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो किसी काम का नहीं रहेगा। हमें यहाँ पर पेबल की एंट्री निकालनी है और उसी को डाल के चालान की जो डिटेल्स है वो एंटर करनी है, जिससे कि हम अपनी रिटर्न को तैयार कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, पहले हम पेमेंट की एंट्री करते हैं। तो पेमेंट की एंट्री सिंपली कैसे करनी है, आपको आना है अकाउंटिंग वाउचर पे और यहाँ से जाना है आपको F5 press करना है या फिर पेमेंट वाउचर पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे बटन स्टेट पेमेंट, इस पर क्लिक करेंगे। आप service Tax को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से पर्टिकुलर पीरियड डालेंगे कि किस पीरियड की आप पेमेंट कर रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए अभी तक हमने पेमेंट नहीं की है, जब से भी हम एंट्री करते आ रहे हैं, तो हम 1 अप्रैल से ही ले लेते हैं और 31 जुलाई तक। वैसे ये क्वार्टरली हो सकती है और मंथली हो सकती है, डिपेंड करता है आपकी कंपनी के स्टेटस के ऊपर। और यहाँ से आप किस तरह की एंट्री कर, जो पेमेंट है वो कर रहे हैं, आपको ये अलग-अलग पेमेंट और अलग-अलग चालान जनरेट करना पड़ेगा। तो यहाँ से आप एनी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरा आपको सजेशन रहेगा कि अगर आप रेगुलर पेमेंट कर रहे हैं तो रेगुलर को सेलेक्ट करें, एडवांस पेमेंट है तो एडवांस को सेलेक्ट करें, एरियर है, इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट ऑन केसीसी है, एसबीएच है, तो जिस भी तरह की आप पेमेंट कर रहे हैं उस पर्टिकुलर हेड को सेलेक्ट करेंगे। तो हम यहाँ पर रेगुलर को सेलेक्ट कर रहे हैं, रेगुलर को सेलेक्ट किया और आप देखेंगे यहाँ पर ऊपर जो है इस तरह से वाउचर बन के आ गया है। अब यहाँ से हमें अपना बैंक सेलेक्ट करना है, उसके बाद हमें करना है service Tax का लेजर। इसका बैलेंस आप देख रहे हैं 50,720 आ रहा है। आप इसको सही से कैलकुलेट करके निकाल लेंगे कि आपको कितनी पेमेंट करनी है, उस चालान की डिटेल आपको यहाँ पर डालनी है। और अमाउंट हम यहाँ पर लिख दिया हमने। स्वच्छ भारत सेस की भी पेमेंट हमें यहाँ पर करनी है। आप कृषि कल्याण सेस की भी पेमेंट यहाँ पर कर सकते हैं एक ही साथ में। इनकी पेमेंट करने के बाद में आप इसको सेव कर लेंगे। ये आपकी पेमेंट की एंट्री हो गई है। पेमेंट की एंट्री होने के बाद में आपको चालान मिलेगा बैंक के द्वारा, ऑनलाइन जब आपने पेमेंट की होगी, उसकी एंट्री भी आपको यहाँ पर करनी पड़ेगी। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा डिस्प्ले, स्टेट्यूटरी रिपोर्ट्स और service Tax reports, challan reconciliation. अब आप देख रहे हैं यहाँ पर चालान की जो हमने पेमेंट किया था उसकी डिटेल यहाँ ऑलरेडी है। अब आपको यहाँ पर चालान रिकंसिलेशन करना है, इसको डालना है और यहाँ पर इसकी डिटेल्स डालनी है। आपको यहाँ पर डालना है जिस भी बैंक में आपने जमा किया या जिस भी बैंक के थ्रू आपने पेमेंट की थी वो डालना है। उस बैंक का बीएसआर कोड आपको यहाँ पर डालना है challan number जनरेट होगा वो डालना है और चालान की जो भी डेट होगी वो आपको यहाँ पर एंट्री करनी है। इसको एक्सेप्ट आप कर देंगे तो यहाँ से वो ऑटोमेटिकली हट जाएगा। अगर आपको प्रीवियस चालान देखने हैं तो आप ऊपर से ऑल्ट F2 press करके डेट रेंज को चेंज करेंगे और यहाँ से शो ऑल कर देंगे तो आपको जो चालान है वो दिखाई दे जाएँगे। आपको कुछ अल्ट्रेशन करना है तो आप फिर से challan Reconciliation करके उसकी एंट्री कर सकते हैं। तो ये चालान जब आप अपडेट कर देंगे तो इस तरह से आपकी इसकी पेमेंट हो जाएगी।